नीलू ने किया डोरी का सौधा डोरी बनी बिखारी फिलाल नानी को ये सच नहीं पता है कि नीलू डोरी का सौधा कर चुकी है और नीलू डोरी को बेच चुकी है किसी औरत को जैसे ही डोरी उस जगह पर पहुचती है जहां पर डोरी को भीक मांगना है उस जगह को देखकर डोरी शौक डो जाती है नीलू यहाँ पर आकर डोरी को बताती है कि आज से ये तेरी माल किन है डोरी के चेहरे पर मिट्टी लगाया जाता है और फिर बोला जाता है कि अब ये लग रही है भिखारी की तरह यानि कि नीलू के सौदे के वज़े से अब डोरी बन चुकी है भिखारी अब देखना इंप्रेस्टिंग होने वाला है कि इस जाल से कैसे बाहर निकलेगी डोरी क्योंकि अब डोरी को बचाने के लिए डोरी के बाबा भी नहीं है आपका क्या कुछ कहना इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपिनियन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथी टेलेविजन से जुड़ी सभी लेटिस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल को